mere pyare student, स्वागत है आप सभी लोग का आज के हमारे इस क्लास में। और आज की इस क्लास में आप लोगों के केमिस्ट्री के चैप्टर वन जो आप लोग का सॉलिड स्टेट है यानी ठोस अवस्था जो हम लोग पढ़ रहे हैं, इसमें आज आप लोग का क्लास नंबर वन है। और इसमें आप लोगों को ठोस अवस्था के कुछ ऐसे कंसेप्ट हम बताएंगे, कुछ ऐसे आप लोगों को थ्योरी आज बताएंगे जिससे आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम में जो भी क्वेश्चन होंगे, जो भी डाउट होंगे, वह आप लोगों के क्लियर हो जाएंगे। यानी मेरे प्यारे बच्चों, आज का जो यह क्लास है वह आप लोग के बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होने वाला है। इस क्लास को ध्यानपूर्वक सुनिएगा, समझिएगा और मेरे प्यारे बच्चों हो सके तो आप एक अच्छा सा कॉपी लेके आप लोग जो भी हम यहाँ से बताएंगे इसको आप लोग आप नोट्स कर लेना है, ताकि आप लोग इन्हीं नोट्स को बार बार रिवाइज कर सके और अपने केमिस्ट्री के जो भी आप लोग के जितने भी चैप्टर हैं उन सारे चैप्टर के आप लोग थ्योरी जो है बढ़िया से कंप्लीट कर लीजिए, ताकि आपके बोर्ड एग्जाम में आने वाला एक नंबरिया हो चाहे दो नंबरिया हो या पाँच नंबरिया हो, आप लोग आराम से बेफिक्र बिना कोनो टेंशन के आप लोग उसे कर सकें। तो मेरे प्यारे शेर शेरनियों, मेरे प्यारे दोस्त, यहाँ से आज के सेशन में आप लोग का सॉलिड स्टेट का पार्ट वन है। इसमें हम लोग बहुत अच्छे से सारे कंसेप्ट को आप लोग हम समझाने वाले हैं। आप लोग यहाँ से नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, और पुराने होंगे तो आप लोग को और ही मन लगा के करना है। तो मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ से हम लोग आज की सेशन को स्टार्ट करते हैं। और आप लोग का यहाँ से जो फर्स्ट चैप्टर है, यहाँ से हम लोग पढ़ने वाले हैं सॉलिड स्टेट। समझ गए ना, सॉलिड स्टेट यानी ठोस अवस्था। अब ठोस अवस्था के बारे में जितने भी कंसेप्ट होंगे, जितने भी हम लोग के कंसेप्चुअल लॉजिक होंगे, चाहे पॉइंट होंगे, हम लोग सारे पॉइंट को डिस्कस करेंगे। यहाँ पर देखिए, सबसे चैप्टर का नाम ही है ठोस अवस्था, और यह आप लोग का प्यारे बच्चों पार्ट वन है। समझ गए ना, यह क्या है मेरे प्यारे बच्चों, यह हम लोग का पार्ट वन है। केमिस्ट्री में आप लोग के पार्ट वन में ही दिया गया है ठोस अवस्था। तो सबसे पहले हम लोग चैप्टर के नाम को ही क्लियर कर लेते हैं कि ठोस अवस्था क्या है, मतलब ठोस कहते किसको हैं। मेरे प्यारे साथियों, आप लोग के हाथ में कोई ठोस पदार्थ रहता है, जैसे पत्थर हो गया, ईंटा हो गया, तो आप लोग उसका डिफिनेशन कैसे निकालेंगे। ऐसा पदार्थ समझिए कि जो उच्च अंतर आणविक बंधन से बंधा हो, जिसे हम लोग दबा नहीं सकते हैं, ठीक है ना, जिसे हम लोग क्या कर सकते हैं, दबा नहीं सकते हैं, जो थोड़ा सा टेम्परेचर पड़ने पर पिघलेगा नहीं, वह हमारा क्या होगा, ठोस होगा। जैसे आप लोग यहाँ पर देखिएगा मेरे प्यारे साथियों, हम लोग को ठोस होता है, लेकिन ठोस जो होता है मेरे प्यारे बच्चों, यह पदार्थ में आता है। किसमें आता है, पदार्थ में, क्योंकि आप लोग भी जानते हैं कि पदार्थ के तीन अवस्थाएं होती हैं, ठोस, द्रव, गैस। समझ गए ना मेरे प्यारे साथियों, पदार्थ की कितनी अवस्थाएं होती है, तीन, ठोस, द्रव, द्रव और गैस। तो पदार्थ का डिफिनेशन यह कहता है कि पदार्थ एक ऐसा वस्तु है जिसमें द्रव्यमान होता है जो स्थान घेरता है तथा हम उसको देख सकते हैं, उसको महसूस कर सकते हैं, उसे पदार्थ कहते हैं। समझ गए ना? पदार्थ क्या होगा? मान लीजिए कि आप लोग के सामने मोबाइल होगा तो मोबाइल पदार्थ है, मोबाइल को आप लोग छू सकते हैं, देख सकते हैं, समझ गए ना? वह मोबाइल कहीं ना कहीं किस जगह पर रखेगा तो वह स्थान घेरेगा। तो मेरे प्यारे बच्चों, पदार्थ वह, वह मतलब होता है, वस्तु होता है जिसमें द्रव्यमान होगा, जो स्थान घेरेगा, जिसको हम लोग देख सकते हैं, जिसको हम लोग महसूस कर सकते हैं, उसे हम लोग पदार्थ कहते हैं। आप लोग के घर में जितने भी सामान है, डेगचा डेगची, तसला तसली, समझ गए ना, आप लोग बेलना बेलनी, चौका चौकी, जितना भी होता है ना, ये सारे पदार्थ जो है, आप जो सारे वस्तु हैं, आप लोग क्या कहलाएंगे बाबू? पदार्थ कहलाएंगे। यहाँ से नेक्स्ट आगे चलते हैं, देखिएगा कि पदार्थ को मुख्यतः तीन भागों में बांटा गया है, समझ गए। यहाँ से सबसे पहला ठोस, दूसरा का तरल और तीसरा का हम लोग का गैस। यानी mere pyare बच्चों, पदार्थ को तीन अवस्था में बांटा गया है, ठोस, द्रव और गैस। यहाँ से आप लोग लिख लीजिएगा और हम लोग स्टेप बाय स्टेप देखते हैं कि ठोस किसे कहते हैं। देखिए, पदार्थ की वह भौतिक अवस्था है जिसका आकार और आयतन दोनों निश्चित हो। mere pyare बच्चों, आपके हाथ में पत्थर होगा तो वह पत्थर आप लोग लोटा में रखिएगा तो भी वह पत्थर अपने ही आकार का रहेगा। वह पत्थर यदि आप लोग बाल्टी में डालते हैं तो भी वह अपने आकार का ही रहेगा। यानी आप लोग किसी भी वस्तु में डाल रहे हैं तो पत्थर अपना आकार चेंज नहीं कर रहा है। तो वह वस्तु, वह पदार्थ जो समझिए कि अपना आकार और आयतन न बदले, एकदम फिक्स हो, और वह mere pyare बच्चों कठोर हो, समझ गए ना। और वह क्या हो ना कि उन, उनके जो कण होते हैं, ठीक है ना, उन कणों के बीच दूरियां बहुत कम हो और उन कणों के बीच अंतर आणविक बल इतना ज़्यादा हो कि उनके कण आपस में गति न करे, समझ गए ना। क्योंकि जब उनके कण आपस में गति करने लगेंगे तो वह बाबू द्रव हो जाएंगे, क्योंकि द्रव के जो कण होते हैं ना वह आपस में गति करते रहते हैं, लेकिन जो ठोस पदार्थ होते हैं उनके जो कण होते हैं वह गति नहीं करते हैं, वह एकदम एक जहाँ मतलब जहाँ पर हैं वहीं पर फिक्स रहते हैं। तो ठोस पदार्थों में जो कण होते हैं बाबू वह एक दूसरे पर क्या होते हैं, ए, ए, मतलब एक जगह, मतलब जहाँ पर भी होते हैं वह फिक्स रहते हैं, वह गति नहीं करते हैं। गति करेंगे तो पूरा बॉडी ही, मतलब पूरा बॉडी ही मोशन करेगा, मतलब वह आपस में कण एक दूसरे की गति नहीं करेंगे। जब गति करना हो तो पूरा पूरा सिस्टम ही गति करेगा, समझ गए ना, पूरा सिस्टम में गति करेगा। जैसे यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं लोहा का छड़ हो जाएगा, लकड़ी की कुर्सी, बर्फ का टुकड़ा, समझ गए ना, ये सब जो पदार्थ होंगे इसको हम लोग बोलेंगे कि ये सब क्या है, ठोस हैं। यहाँ से हम लोग आगे चलते हैं बाबू लोग देखिएगा कि ठोस अवस्था के निम्नलिखित गुण है। अब, अब mere pyare बच्चों कोई भी ठोस पदार्थ है तो उसके कुछ प्रॉपर्टीज होंगे, अब प्रॉपर्टी से ही परिभाषा हम लोग बना दिए हैं, समझ गए ना। तो उसी को हम लोग यहाँ पर क्या कहिए है ना कि अलग अलग लाइन में हम यहाँ पर आप लोगों के लिए लिख दिए हैं। यहाँ पर आप लोग देखिएगा बाबू लोग, इनका द्रव्यमान, आयतन और आकार निश्चित होता है। याद रखिएगा ठोस पदार्थों के इनके द्रव, इनके द्रव्यमान, आयतन, आकार एकदम फिक्स होंगे। दूसरा का नंबर पे इनके बीच प्रबल अंतर आणविक बल होते हैं, मतलब ठोस पदार्थ के जो अवयवी कण होते हैं उनके बीच जो हम लोग का बल लगता है, अंतर आणविक बल, वह काफ़ी ज़्यादा हाई रहता है। तीसरा का देखिएगा कि इनके अवयवी कणों की स्थिति निश्चित होती है, मतलब ठोस पदार्थों में जो जहाँ कण रहेगा वहीं पर एकदम फिक्स रहेगा, वह मोशन नहीं करेगा, समझ गए ना। ठोस पदार्थों में जो अवयवी कण होते हैं जहां पर हैं वह वहीं पर फिक्स रहेंगे, गति नहीं करेंगे। चौथा नंबर, ठोस के अवयवी कण केवल अपने अक्ष पर ही कंपन करते हैं, समझ गए ना। जहां पर हैं, देखिए जहां पर हैं वहीं पर घूमते रहेंगे। जैसे मेरे प्यारे साथियों देखिएगा, यह मेरे हाथ में कलम है तो यह भी तो एगो ठोस है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो है मेरे प्यारे साथियों, यहाँ पर मतलब प्रत्येक जगह पर तो इसका अवयवी कण है और वह फिक्स है, तो वह अपने में तो गति नहीं करेंगे, लेकिन हम कलम को ऐसे घुमा रहे हैं, कलम को हम ऐसे घुमा रहे हैं तो ये कण है वहीं पर पूरा का फिक्स है, भले हम इसको घुमा रहे हैं तो क्या है, लेकिन जहाँ पर जवन कण था अभी भी वहीं पर है, लेकिन यह पूरा सिस्टम गति कर रहा है, अवयवी कण नहीं गति कर रहा है, यह पूरा सिस्टम गति कर रहा है बाबू। तो वहीं पर यहाँ पर देखिएगा। और पांचवा नंबर है कि इनका घनत्व ऊंच होता है। ठोस में क्या होता है कि जो अवयवी कण होते हैं वेरी क्लोज होते हैं और उनके बीच अंतर आणविक बल बहुत ज़्यादा होता है, जिसके वजह से उनके बीच जो डेंसिटी होती है वो बहुत हाई होती है। और छः नंबर में है कि यह असप-, असंपीड़ीय होती है, यानी ठोस पदार्थों को हम लोग दबा नहीं सकते, यानी आप लोग पत्थर को दबा नहीं सकते हैं, ईंटा को आप लोग दबा नहीं सकते हैं। तो ये पदार्थ के क्या, ये ठोस पदार्थ के बाबू लोग यह गुण हैं। यहाँ से हम लोग नेक्स्ट आगे चलते हैं, देखिएगा यहाँ से मेरे प्यारे बच्चों देखिएगा कि अब ठोस के देखिएगा जो ठोस पदार्थ होते हैं उनको दो भागों में बांटा गया है। अब हम लोग का जो ठोस पदार्थ होता है यह मतलब को बोलेंगे मेन रूप से, मुख्य रूप से यह दो भाग में होता है, एक होता है क्रिस्टलीय और एक होता है अक्रिस्टलीय। जैसे मेरे प्यारे बच्चों आपके लाइफ में भी दो तरह के इंसान होंगे, एक वो इंसान होंगे जो आप, ए, जो आप लोगों के लिए जान दे देंगे, और आपके लाइफ में एक वो इंसान होंगे जो आपका ही जान ले लेंगे। वैसे ही ठोस में भी होता है कि ठोस में भी दो टाइप होता है, एक वह होता है जो ठोस का रियल जो होता है ना, मतलब उसका मीनिंग बतलाता है, एक होता है ना समझिए कि देखने में तो ठोस है लेकिन मौका मिलते ही पासा पलट देगा, समझ गए ना, मौका मिलते ही क्या करेगा, पासा पलट देगा बाबू। तो वहीं पर यहाँ देखिए ठोस को मुख्य रूप से दो भागों में बांटा गया है, एगो आप लोग का क्रिस्टलीय और एगो आप लोग का अक्रिस्टलीय ठोस हम लोग का होता है। तो हम लोग सबसे पहले डिस्कस करेंगे क्रिस्टलीय ठोस के बारे में और उसके बाद आएंगे अक्रिस्टलीय के बारे में। हम लोग यहाँ पर देखिएगा सबसे पहला परिभाषा आप लोग का बाबू है कि क्रिस्टलीय ठोस को परिभाषित करें, यानी क्रिस्टलीय ठोस क्या होता है। देखिए क्रिस्टलीय ठोस वह ठोस होता है जिसकी बनावट, जिसकी आकृति, जिसकी संरचना एगो फिक्स पैटर्न में होता है, एक फिक्स रूल के तहत होता है, समझ गए ना। जैसे देखिएगा एक स्टूडेंट होते हैं कि वह अपना एक टाइम टेबल बना के पढ़ते हैं कि नहीं हमको डेली आठ घंटा पढ़ना है। और एक वो स्टूडेंट होते हैं कहियो दो घंटा पढ़ेंगे, कहियो ना पढ़ेंगे, कहियो ज़्यादा उनका दिमाग गर्म होगा, कहियो ज़्यादा उनके अंदर जुनून आएगा तो पंद्रह घंटा पढ़ेंगे। मतलब उनके पढ़ने का कोई टाइम टेबल फिक्स नहीं हुआ है, जब मन तब किया पढ़ेंगे, जब मन करेगा नहीं पढ़ेंगे। लेकिन एक वैसे स्टूडेंट होते हैं जो रियल मतलब कि वो डे बाई डे मतलब प्रत्येक दिन क्या करते हैं कि वह उतना घंटा उनका पढ़ना क्या है, मतलब वो रहता है कि नहीं हमको इतना घंटा पढ़ना होता है। तो क्रिस्टलीय ठोस यही होता है ना कि वह ठोस जिनके अवयवी कण जो होते हैं वह मतलब अवयवी कण में आपका अणु हो सकता है या आयन हो सकता है, इसकी एक निश्चित और नियमित व्यवस्था हम लोग की होगी, अर्थात कणों की व्यवस्था का एक निश्चित पैटर्न होता है। मतलब क्रिस्टलीय ठोस जो होते हैं इनके जो हम लोग पदार्थ होंगे वह एक निश्चित पैटर्न के तहत काम करेंगे और इनके गलनांक निश्चित होते हैं, इन्हें क्रिस्टलीय ठोस कहते हैं। क्रिस्टलीय ठोस जो होते हैं बाबू यह शुद्ध ठोस होते हैं, यह वास्तविक ठोस होते हैं। एग्जाम में कभी कभी आता है कि क्रिस्टलीय ठोस को एक और नाम से जानते हैं, वह क्या है, तो वह mere pyare बच्चों वह है वास्तविक ठोस। यानी क्रिस्टलीय ठोस जो होता है ना वह शुद्ध रूप से रियल ठोस होता है, एकरा में एको परसेंट का अशुद्धि नहीं होता है, यह रियल में क्या है एकदम सच्चा ठोस होता है, समझ गए ना। एकरा में किसी प्रकार का अशुद्धि नहीं होता है। जैसे आपका N A C L, K C L हो जाएगा, फिर लोहा हो जाएगा, ए you copper, ठीक है ना, ये सारे पदार्थ हम लोग यहाँ से हो जाएंगे। और आप लोग यहाँ देख सकते हैं कि ऊपर छः गो है, फिर एगो लाइन छोड़ के फिर छः गो है, और यहाँ पर हम लोग का देखिए इस लाइन में सात गो है, तो फिर एगो गैप करके फिर हम लोग का सात गो है, यानी एक फिक्स पैटर्न में सजावट चल रहा है। और इनके बीच जो घनत्व होता है बहुत ज़्यादा होता है, समझ गए ना। और इनका जो आकृति होता है, जो इनका बनावट होता है, जो संरचना होता है कि निश्चित पैटर्न के तहत होता है, उसे हम लोग क्रिस्टलीय हम लोग ठोस कहते हैं। यहाँ से आते हैं अगला है कि अक्रिस्टलीय ठोस को परिभाषित करें। अब अक्रिस्टलीय ठोस बताएं ना कि दोस्त आपके लाइफ में दो दो तरह के लोग होंगे। एक वो लोग होंगे जो समझिए कि आपके बारे में बुरा भला नहीं सुन सकते हैं, एकदम आप लोगों के सच्चे साथी होते हैं। और दूसरा का जो होता है जो आप लोगों को मतलब मुंह पे करेंगे बड़ाई और पीठ पीछे शिकायत करेंगे, मतलब कि वह आपके दोस्त तो हैं लेकिन वह मौका मिलते ही आपका यदि मतलब बिगाड़ना होगा तो वो बिगाड़ भी सकते हैं आप लोगों का, यदि आप लोगों के साथ छल कपट करना है तो भी कर सकते हैं। तो आपके लाइफ में दो तरह के लोग हैं, तो वही है अक्रिस्टलीय। अक्रिस्टलीय क्या है कि देखने में ठोस है, क्या है देखने में ठोस है, लेकिन जैसे ही इसको टेम्परेचर दिया जाएगा, समझ गए ना, जैसे ही इसको टेम्परेचर दिया जाएगा यह अपना ठोस का गुण क्या करेगा, खो देगा, समझ गए ना। ठोस का गुण क्या करेगा, वो खो देगा। देखिए यहाँ पर लिखा है कि वह ठोस जिनके अवयवी कण आपके अणु हो जाए चाहे आयन हो जाए, एक निश्चित और नियमित व्यवस्था में नहीं होते हैं। अर्थात कणों की व्यवस्था का निश्चित पैटर्न नहीं होता है, मतलब जैसे मन तैसे होगा। और इनको अधिक ताप देने पर यह द्रव अवस्था में बदलने लगते हैं, तो इसे अक्रिस्टलीय ठोस या आभासी ठोस हम लोग कहते हैं। ये सब का कांच हो जाएगा, प्लास्टिक, रबड़, रेजिन आदि, ये सब हम लोग के हो जाएंगे। तो अक्रिस्टलीय में देखिए देखने में वह लगेगा कि ठोस है, लेकिन जैसे ही टेम्परेचर आप लोगों के दीजिएगा ना तो वह ठोस का गुण खो देगा और लगेगा कि भाई ये तो द्रव है, क्या है ये तो हम लोग का द्रव है। तो ये अक्रिस्टलीय का प्रॉपर्टीज होता है बाबू। यहाँ से हम लोग देखिएगा, अब यहाँ पर आपके एग्जाम में दरअसल कभी कभी देखा गया है कि आता है ना कि क्रिस्टलीय ठोस और अक्रिस्टलीय ठोस के अंतर को हम लोग को लिखना है। ये अक्सर आप लोग एग्जाम में देखने को मिलता है, दो नंबर में आता है कि क्रिस्टलीय और अक्रिस्टलीय ठोसों में अंतर बताइए कि क्या होता है। देखिए यहाँ पर जितना अंतर लिख दिए हैं ना उतना आप लोगों को कहीं किताबों में नहीं दिया होगा, और यदि आप लोग एक याद कर लेते हैं तो एग्जाम में आप लोग आराम से लिख देंगे। बहुत ही सुंदर यहाँ पर लिखे हैं। देखिए आप देखिएगा क्रिस्टलीय में देखिए जो परिभाषा लिखे हैं ना वही है। क्रिस्टलीय में क्या लिखे हैं कि इनके अवयवी कण की निश्चित ज्यामितीय आकृति होती है, पढ़ाए हैं। क्रिस्टलीय में क्या होता है, इनके गलनांक निश्चित होते हैं। क्रिस्टलीय में क्या पढ़ाए हैं बाबू किया वास्तविक ठोस कहलाते हैं, और इसमें क्या पढ़ाए कि यह दीर्घ परासी व्यवस्था होती है। और जो क्रिस्टलीय होते हैं बाबू लोग यह विषम दैशिक होते हैं। और देखिए क्रिस्टलीय में क्या पढ़ेंगे कि इनकी संलग्न ऊष्मा निश्चित होती है, समझ गए ना, इनकी संलग्न ऊष्मा जो होती है वह निश्चित होती है। और यह वास्तविक ठोस तो हो ही गया है। उदाहरण के लिए N A C L, K C L, लोहा, ए you see you हम लोग का हो जाएगा। इसी का उल्टा यहाँ पर देखिएगा, जब भी आप लोग अंतर मतलब दीजिएगा तो अंतर देखिए सेम चीज में होता है। जैसे मेरे पास आम है तो आप लोगों के पास आम नहीं है, तो ये होता है अंतर। अब ना कि मेरे पास आम नहीं है तो आप लोग पास सेब नहीं है, ये अंतर नहीं होता है। अंतर होता है कि मेरे पास जो चीज़ है, मेरे पास जो क्वालिटी है वह आप लोग के पास है कि नहीं है, समझ गए ना, ये होता है अंतर, समझ गए ना। अंतर होता है, देखिए हम किसी को बोलेंगे कि तुम करिया हो, ठीक है ना, और हम बोलेंगे कि हम गोर हैं, तो ये विभेद हो गया रंग में। तो जो हम लोग का अंतर होता है ना वह सेम चीज़ में होना चाहिए, ना कि हम बोलेंगे तुम करिया हो हम अमीर हैं, ये अंतर नहीं होता है। अंतर होता है कि सेम कैटेगरी में डिफाइन करिए, ठीक है ना, सेम कैटेगरी में। ऐसे आप लोग रंग की तुलना कर रहे हैं तो वह गोर है, कलिया है, मतलब करिया है, सांवला है, कैसा है आप लोग बताइए रंग में, समझ गए ना। यदि आप पैसा में बता रहे हैं तो बताइए वो भिखार है, हम अमीर हैं, ठीक है ना, ऐसे बताइए। तो जो अंतर होता है वह सेम कैटेगरी में डिफाइन होता है। उसी प्रकार देखिए इनकी क्या होती है कि निश्चित ज्यामितीय होती है तो एकर नहीं होती है, एकर गलनांक निश्चित होता है तो एकर गलनांक निश्चित नहीं होता है। इसके गलना यह वास्तविक ठोस होता है तो यह अतिशीतित द्रव या आभासी ठोस होता है। यह दीर्घ परासी होता है तो यह मेरे नहीं होता है। यह विषम दैशिक होता है तो यह समदैशिक होता है। इसकी ऊष्मा फिक्स होती है, इसकी ऊष्मा फिक्स नहीं होती है। यह वास्तविक ठोस है, यह छद्म ठोस है, अतिशीतित द्रव है। एक एग्जाम्पल अलग है, एक एग्जाम्पल अलग है। तो जब भी आप लोग डिफाइन करिएगा अंतर तो सेम कैटेगरी में डिफाइन करिएगा, वरना बहुत सारे बच्चे को पता नहीं चलता है, जैसे मन तैसे लिखते हैं, वैसे आप लोग का नंबर कटता है और आप लोगों को पता भी नहीं चलता है एग्जाम में कि हम तो सही लिखे थे और नंबर कहाँ पर कट गया। नंबर इन्हीं चीज़ों पर कटता है कि आप लोगों को थोड़ा थोड़ा बेसिक जानकारी नहीं रहता है। यह हो गया बाबू, यहाँ से आगे चलते हैं। अब देखिएगा, अब क्रिस्टलीय ठोस जो होते हैं बाबू लोग चार प्रकार का, चार प्रकार के होते हैं। देखिए हम लोग ठोस पढ़ें, ठोस देखिए समझाते हैं एक बार और इसे। ठोस मेरे प्यारे साथियों, ठोस होते हैं दो प्रकार के, एगो क्रिस्टलीय और एगो अक्रिस्टलीय। तो क्रिस्टलीय तो आप लोग समझा दिए क्या होता है, और अक्रिस्टलीय भी आप लोग समझा दिए क्या होता है। अब देखिए, अब अक्रिस्टलीय को यहाँ पर छोड़ देंगे क्योंकि अक्रिस्टलीय तो बेईमान है ना, क्योंकि अक्रिस्टलीय हम लोग का सच्चा साथी थोड़े है ठोस का, ये मौका मिलने पर बदल जाएगा। तो हम लोग अब अक्रिस्टलीय के बारे में जो चर्चा हम यहीं पर स्टॉप करेंगे। अब क्रिस्टलीय ठोस के बारे में हम लोग क्या करेंगे, एक्सप्लेन करेंगे, क्योंकि यही इसका रियल साथी है। हम देखेंगे कि इसमें क्या क्या प्रॉपर्टीज आती हैं। तो क्रिस्टलीय ठोस देखिएगा अब चार प्रकार के होते हैं, समझ गए बाबू। क्रिस्टलीय ठोस कितने प्रकार के होते हैं, चार प्रकार के होते हैं। सबसे पहला आपका आणविक ठोस होता है, दूसरा का आयनिक ठोस, तीसरा का धात्विक ठोस और चौथा होता है सहसंयोजक अथवा नेटवर्क ठोस हम लोग का यहाँ से होता है। अब देखिएगा मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर आप लोगों को लिखा गया है कि आणविक ठोस को परिभाषित करें, समझ गए ना। मोलिक्यूलर सॉलिड किसे कहते हैं। देखिए वह ठोस जिनके अवयवी कण परमाणु, अणु या आयन होगा, तो यह दुर्बल वंडरवाल बल से जुड़े होते हैं तो उन्हें आणविक ठोस कहते हैं। इनका गलनांक निम्न होता है और मेरे प्यारे साथियों यह विद्युत के कुचालक होते हैं। तो ठोस में पहला टाइप जो है वो आणविक ठोस है। अब आणविक ठोस में याद रखिए कि यह ऐसा ठोस होता है कि जौना के कर, जौना के कण होता है, जौना का पार्टिकल होता है, जौना के एटम होता है, चाहे हम लोग का आयन होगा, यह दुर्बल वंडरवाल बल से जुड़ा होगा, समझ गए ना। तो इन ठोसों को हम लोग बोलेंगे आणविक ठोस हम लोग बोलेंगे, और यह आप लोग का कुचालक होता है, यह याद रखिएगा। एग्जाम में आता है दो नंबरिया में, तो इसका परिभाषा आप लोगों को याद रखना है बाबू। यहाँ से आते हैं दूसरा का नंबर में देखिएगा, यहाँ पर लिखा है कि आयनिक ठोस को परिभाषित करें। वह ठोस जिनके अवयवी कण धनायन या हम लोग का ऋणायन परस्पर स्थिर वैद्युत आकर्षण बल से जुड़ा होगा। मेरे प्यारे साथियों, जैसे आप लोग हम फिजिक्स में पढ़ाए हैं ना, फिजिक्स में मेरे प्यारे साथियों कोई हमारे सामने प्लस है और कोई हमारे सामने माइनस है, तो यह कौन बल से जुड़ेगा आप ही लोग बताइए। क्योंकि आप लोग हम फिजिक्स में कितना बढ़िया से पढ़ाए थे ना कि बाबू जब हमारा चार्ज रहता है, जब हमारा चार्ज, तो हमारा चार्ज के बीच में जो बांध के रखने वाला जो बल होता है उस बल को क्या बोलते हैं, स्थिर विद्युतीय बल हम लोग बोलते हैं। तो चार्ज के बीच में जो बल लगता है वह लगता है स्थिर विद्युत बल लगता है। कब? जब यह, जब यह हम लोग का मोशन में नहीं रहेगा। तो ठोस में जो कण होते हैं वो मोशन नहीं करते हैं, यानी स्थिर रहते हैं। तो उनके बीच जो लगेगा बल क्या लगेगा, स्थिर विद्युत बल लगेगा। तो वही यहाँ पर लिखा गया है कि वह ठोस जिनके अवयव, जिनके अवयवी कण में हमारा धनायन होगा, ऋणायन होगा, परस्पर स्थिर वैद्युत आकर्षण बल से जुड़ा होगा और यह कठोर होंगे, इनका गलनांक और क्वथनांक हाई होगा, तो इसे आयनिक ठोस कहते हैं और यह विद्युत के कुचालक होते हैं। जैसे N A C L, K C L, ये सब हम लोग के आदि हो जाएंगे, लिख लीजिएगा। यहाँ आप लोग को देखिए नोट लिखना जरूरी है, क्योंकि नोट में देखिए आजकल एग्जाम में क्या है ना कि जो क्वेश्चन सेट कर रहा है, जो क्वेश्चन सेटर है वह थोड़ा सा अंदर जा रहा है, मतलब थोड़ा सा कंसेप्चुअल सवाल भी पूछ रहा है, इसलिए समझना आप लोग को जरूरी है। देखिएगा यहाँ पर लिखे हैं साफ साफ कि पिघली हुई अवस्था, ठीक है ना, पिघली हुई अवस्था में अथवा जलीय विलयन में यह विद्युत के सुचालक होते हैं। यानी जो हम लोग का आयनिक ठोस है बाबू लोग ना, जो हम लोग का आयनिक ठोस है यह ठोस अवस्था में ही कुचालक है। और यह बोलेगा ना कि NaCl द्रवित अवस्था में क्या होगा, एग्जाम में सवाल आएगा ना कि NaCl द्रवित अवस्था में क्या है, कुचालक सुचालक। तो आप लोग कहिएगा कि सर आयनिक ठोस में एग्जाम्पल आया था NaCl, एकरा मतलब कि NaCl हमारे के कुचालक है। तो मेरे प्यारे साथियों आयनिक ठोस ठोस अवस्था में ही कुचालक है, द्रव अवस्था में ससुरा सुचालक हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यह जैसे ही लिक्विड में जाएगा ना तो यह Na plus में और Cl minus टूटेगा और आयन की वजह से उसमें करंट का प्रवाह होने लगेगा। तो मेरे प्यारे बच्चों याद रखिएगा कि पिघली हुई अवस्था में चाहे द्रवित अवस्था में आयनिक ठोस कुचालक नहीं रहता है, सुचालक हो जाता है। और यह बात आप लोगों को भूलना नहीं होगा। यहाँ से आगे चलते हैं, तीसरा नंबर तो आसान है, धात्विक ठोस किसे कहते हैं? वह ठोस जिनके जो सुचालक होते हैं, जो आघात, देखिए आघात वर्धनीय का मतलब होता है ना कि जो ना कि पीटेंगे तो फूटेगा, टूटेगा नहीं, वो फैलेगा। जैसे आप लोग पत्थर पे हथौड़ी चलाइएगा तो पत्थर का फैलाव नहीं होगा, पत्थर तुरंत टूट जाएगा, भंगुर हो जाएगा। और आप लोग लोहा पे हथौड़ी चलाइएगा तो लोहा टूटेगा नहीं, लोहा में प्रसार होगा। तो प्रसार को ही बोलते हैं आघात वर्धनीय। और तन्यता मतलब इस, जिसका हम लोग खींच के तार बना सकते हैं। जैसे आप लोग सोना देखे होंगे, सोना तांबा, तो ये सब का हम लोग तार बनता है। कभी सुने कि पत्थर का तार होता है? नहीं होता है, क्योंकि पत्थर को जैसे ही हम लोग खींचेंगे, चाहे हम लोग उस पर हथौड़ी चलाएंगे, पत्थर टूट जाता है बाबू, समझ गए ना। तो यह धातु वह होता है जिसमें वह सुचालक होगा, आघात वर्धनीय होगा, तन्यता मतलब इसका तार हम लोग बना सकते हैं खींच खाच के, उन्हें धात्विक ठोस कहते हैं। इन ठोसों की जो चालकता होती है वह धात्विक चमक, रंग आदि का गुण होती है और इनमें मुक्त इलेक्ट्रॉनों के कारण होता है, समझ गए। और यह अत्यधिक कठोर होते हैं, सबसे ज़्यादा जो कठोर होते हैं वो धात्विक ठोस होते हैं। जैसे आप लोग लोहा देखे होंगे, लोहा बहुत ही कठोर होता है, आप लोग देखें ना, लोहा जल्दी या कुछ होता है नहीं, लोहा बहुत ही कठोर होता है। तो यहीं पर लिखा है एल्युमिनियम हो गया, लोहा हो गया, कॉपर हो गया, सोना, चांदी, पीतल, कांसा, ये सब हम लोग के क्या हो जाएंगे, बहुत धात्विक ठोस हो जाएंगे। अब चौथा नंबर आते हैं सहसंयोजक अथवा नेटवर्क ठोस किसे कहते हैं। याद रखिएगा कि आपके एग्जाम में इन्हीं चारों से सवाल बखूबी देखने को मिलता है, चारों से खूब सवाल एग्जाम में देखने को मिलता है। मतलब कभी कभी दे, मतलब कभी कभी नहीं, मतलब अप्रोक्स देखी मतलब देखा ही जाता है कि जो अभी लोग जो जो अभी आप लोग चारों टाइप हम पढ़ा रहे हैं, इस चारों टाइप से कभी कभी एग्जाम में दो नंबरिया सवाल बन ही जाता है, मतलब बाई चांस ही कभी केस में नहीं आएगा तो नहीं आएगा, लेकिन आता ही मतलब चारों से मतलब एगो रहबे करता है। ऐसा क्रिस्टलीय ठोस जिनमें समान प्रकार के परमाणु भिन्न प्रकार के परमाणु आपस में अत्यधिक प्रबल संयोजक बंध से बनाते हैं, तो इनके गलनांक बहुत ही ऊंच होता है। इन्हें सहसंयोजक ठोस या हम लोग नेटवर्क ठोस कहते हैं। याद रखिएगा हम लोग का इसमें क्या होता है ना, याद रखिएगा कि नेटवर्क ठोस में क्या होता है ना कि मतलब दो गो अलग अलग परमाणु रहेगा, ठीक है ना, दो दो गो अलग अलग परमाणु रहेगा और बहुत ही बरियार बंधन से ज्वाइंट रहेगा, समझ गए ना। अभी तक हम लोग जितना पढ़े थे उनमें जो कण थे हमारे वह सेम प्रॉपर्टीज के थे, समझ गए ना। लेकिन एकरा में क्या होगा, कण अलग अलग रहेगा, लेकिन क्या रहेगा, कण अलग अलग रहेगा, लेकिन एकरा बीच बल इतना ज़्यादा रहेगा ना कि आप इनको हिला नहीं सकते हैं बाबू। तो यह आपका हीरा हो जाएगा, सिलिकॉन कार्बाइड हो जाएगा, क्वार्ट्ज, ठीक है ना, ग्रेफाइट, ये सब हम लोग के हो जाएंगे। यहाँ से आगे चलते हैं बाबू लोग। अब देखिएगा यहाँ से अब जो आप लोग का आता है, तो आज के सेशन के लिए बाबू लोग हम लोग इतना ही छोड़ देते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम लोग इसके आगे डिस्कस करेंगे और आप लोग यहाँ से जरूर बताइएगा कि जो Solid State का फर्स्ट क्लास आप लोगों को दिए हैं, आप लोग कितना बढ़िया लगा है, पार्ट टू इसका आना चाहिए या नहीं आना चाहिए, आप लोग जरूर बताइएगा, क्योंकि आप लोग कमेंट जब करते हैं तो पढ़ाने में मन लगता है और अंदर से जुनून आता है कि नहीं मेरे प्यारे दोस्त, मेरे प्यारे स्टूडेंट पढ़ रहे हैं और इनके लिए क्लास जरूर देना चाहिए। तो आप लोग जरूर बताइएगा कि क्लास कर कितना अच्छा लगा, जितना सारा डाउट था, सारा कंसेप्ट था, क्लियर हो गया ना। और आप लोग यहाँ से एक अच्छा सा कॉपी लेकर नोट्स जरूर करिएगा, क्योंकि जब तक नोट्स नहीं करिएगा ना तो बार बार चीज़ों को आप लोग भूलेंगे। तो भूलने का मतलब भूलने से बचने का एक ही तरीका है कि आप लोग उसको बार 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 रिवाइज करिए, क्योंकि रिवाइज जब तक आप लोग करते रहेंगे ना तो तब तक वह आपके दिमाग में धीरे धीरे सेट हो जाएगा और कुछ समय बाद वह आपको याद हो जाएगा। तो भूलने से नहीं डरना है, बार बार रिवाइज करना है। तो उसके लिए क्या करना है कि आप लोग वीडियो देख लिए हैं, एक अच्छा सा कॉपी ले लीजिएगा और उस पर जो भी आप लोग बताए हैं आप लोग उसको नोट्स कर लीजिएगा। यदि आप लोगों को इसके क्लास का पूरा pdf और नो, नोट्स आप लोगों को लेना होगा ना, देखिए यहाँ पर लिखा है ना Study With Dedication, इस ऐप को आप लोग इंस्टॉल कर लीजिएगा, ठीक है ना। Study With Dedication जो ऐप है यह आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा, इसको इंस्टॉल कर लीजिएगा, रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा और उसमें आप लोगों को मास्टर pdf के नाम से एक मिल जाएगा फोल्डर, उसमें आप लोग को मेरे प्यारे साथियों पूरा क्लास का pdf आप लोगों को डाल दिया जाएगा। कोई दिक्कत होता है तो दो गो नंबर आपकी स्क्रीन पर चल रहा है, यहाँ से आप लोग को कॉन्टेक्ट कर लीजिएगा। तो मेरे प्यारे बच्चों आज के क्लास को हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं। रिव्यू जरूर दीजिएगा, प्यारा सा कमेंट जरूर करिएगा क्लास कर कैसा लगा। मिलते हैं आप लोग साथ नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए यहाँ से आप लोग नोट्स बनाने का काम चालू करिए। जय हिंद।